Hello friends, hi, my name is Rothar, rothar jelis is my name. So finally यहां पर फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका था, अपग्रेड का भी रिजल्ट आ चुका है। What next? सो अब आपका होगा सेकेंड राउंड। जी हाँ, उसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, नए सिरे से हम Choicefilling कर सकते हैं। तो आज सेकेंड राउंड के बारे में जानेंगे। एक और मौका, कहीं ना कहीं एक अंतिम मौका बोले या फिर हम बोले कि एक अच्छा मौका आपको एक डिजर्विंग कॉलेजेस की प्रोफाइल के बेस पे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि नोटिफिकेशन में आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं 20 तारीख से लेके 24 तारीख के बीच में, मतलब ये 4-5 जो दिन है इसमें आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आपने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर दिया, इसका मतलब आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको एक ही बार अपने बारे में बताना है। रजिस्ट्रेशन का मतलब ही साफ होता है कि tell me something about yourself. आप अपने बारे में बताते हो, माताजी का नाम, पिताजी का नाम, मेरी कैटेगरी, मेरा कोटा, मैं यहां रहता हूं, मेरे 10th में 12th में ये परसेंटेज है। अगर फर्स्ट राउंड में बता दिया तो उनके पास ऑन रिकॉर्ड आपकी सारी डिटेल है, राइट। आपको सेकेंड राउंड में डायरेक्टली Choicefilling का ऑप्शन आ रहा होगा। कई बच्चों के साथ दिक्कत हो रही होगी कि भैया उन्होंने फर्स्ट राउंड में जो कैटेगरी नहीं लगा पाए या गलत डिटेल भर दी, उसको करेक्ट करना चाहते हैं, तो वो कैंसिल करके भी यहां पर सेकेंड राउंड में नया रजिस्ट्रेशन अपना पर्टिकुलर कर सकते हैं और उसके बाद नई Choicefilling करने का ऑप्शन तो आपको मिल ही रहा होता है। नई Choicefilling करने से दो फायदा हो रहे होते कि पहला, हमने जो फर्स्ट राउंड में गलतियां कर दी है, फर्स्ट राउंड में हमारी Choicefilling की वजह से अगर मुझे कोई कॉलेज नहीं मिला तो अब मैं उन गलतियों को ना दोहराऊं और सही तरीके से प्रॉपर मैनर में Choicefilling करूं। दूसरा क्या, दूसरा यह होता है कि अगर मैंने यहां पर फर्स्ट राउंड करके देख लिया है तो एक मुझे कहीं ना कहीं मेरी औकात, राइट, औकात वर्ड यूज कर रहा हूं, मतलब मुझे पता चल चुका है मेरी हैसियत कि भाई लालन के पांव पालन में तो मैं कहां पर एग्जिट करता हूं। तो अब हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, टाइम बर्बाद नहीं करना है, हमें एक ऑप्शन बनाना है। जो अभी हम अगर हवा में उड़ रहे थे, राइट, होता भी है कई बार, देखो पिछली बार उसको ये मिल गया था, वो मिल गया था। So make sure this thing कि अब अगर आपको नहीं मिला है तो आपको इसलिए नहीं मिला है क्योंकि प्रॉपर आपने एनालिसिस नहीं किया, अपना बैकअप ऑप्शन नहीं रखा। So make sure this thing कि अब हमने एक चीज देख ली है, अब हमें ये मौका नहीं गंवाना है। तीसरा और क्या चीज कर सकते हो कि जब आप पर्टिकुलर जो भी कॉलेजेस को चूज कर रहे हैं तो यहां पर सेकंड राउंड के बाद इंटरनल भी होता है, तो वो भी ध्यान में रखना है। चौथा, आप प्राइवेट कॉलेजेस का भी ऑप्शंस यहां पर ले सकते हो। तो सारी चीजों को अगर हम डिटेल में समझिए यहां पर, राइट, जैसे कि हम इंजीनियरिंग में जाते हैं, bachelor of technology, apply for counselling, तो यहां पर हमें सेकेंड राउंड दिख रहा होता है। सेकेंड राउंड में क्लियरली दिया है 20 से 24 अगस्त। अब यहां पर सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, जैसे कि आप देख रहे हो सेकेंड राउंड क्वालिफाई एग्जाम बेस्ड राउंड, मतलब ये भी पर्टिकुलर 24 अगस्त तक है, इसकी भी Choicefilling 21 से 27 अगस्त तक है। तो दोनों में डिफरेंस क्या है कि एक 12th के बेसिस पे है और एक जेई के बेसिस पे है। अगर किसी ने जेई का एग्जाम दिया है तो वो ऊपर वाले पे करेगा और अगर किसी ने 12th का दिया है तो वो नीचे वाले पे करेगा, क्वालिफाई एग्जाम बेस पे। अगर किसी ने जेई दिया है लेकिन 12th में बहुत अच्छे परसेंटेज है, जबरदस्त है, 90 प्लस है, और वो सोच रहा है कि मैं क्वालिफाई एग्जाम बेस्ड राउंड के थ्रू यहां पर रजिस्ट्रेशन कर दूं, तो आप बहुत बड़ी गलती करने जा रहे हो। क्योंकि यहां पर जेई जिसने दिया है उसके 0 नंबर भी अगर हुए, 0 नंबर मतलब एक नंबर वाला, और यहां पर 12th में 97% वाला, कहीं ना कहीं ये छोटा बंदा है और ये एक नंबर वाला 1% वाला इससे बहुत बड़ा है। बड़ा छोटा क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि यहां पर काउंसलिंग में ऑप्शन होगा कि पहले इनको मौका मिलेगा, पहले जो सीटों का आवंटन होगा, अलॉटमेंट होगा, वो मिलेगा इस राउंड वालों को। किस राउंड वालों को? जो यहां पर दे रहे हैं, जिन्होंने यहां पर रजिस्टर किया। यहां रजिस्टर कौन कर पाएगा? जिन्होंने जेई दिया है। तो अगर आपने गलती से भी वहां कर दिया तो आप तो पहले कोई भी अच्छी ब्रांच मिलने के दूर दूर तक चांसेस ही नहीं है, आपको मिल ही नहीं पाएगा, प्राइवेट कॉलेजेस ही मिल सकता है। क्वालिफाई एग्जाम बेस्ड 12th के बेसिस पे अगर आप देख रहे हैं तो यहां से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो ये एक गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करना है सेकेंड राउंड में, राइट। सेकेंड राउंड चूंकि हमारा स्टार्ट हो चुका है तो अब फूक फूक के जो कहते हैं ना कदम रखना है, वो हमें रखना है। दूसरा, कोई बच्चे चाहते हैं नहीं हमें डेडिकेटेड काउंसलर ही चाहिए, अब मुझे पता चल गया अगर मुझे ये ब्रांच मिला दी तो मिल गई तो या ये कॉलेजेस मिल गया, राइट, सो हमें काउंसलर चाहिए, या आप चाहते हो कि मैं आपकी काउंसलिंग करूं या गारंटेड प्रोग्राम लेना चाहते हो तो आप राइट इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हो और काउंसलर से भी बात कर सकते हो, लेकिन वो पेड काउंसलिंग का होगा, राइट। जो पेड काउंसलिंग के लिए जाते हैं, ये व्हाट्सएप के लिए है और ये कॉलिंग के लिए है, राइट। अभी यहां पर सारी चीजें आपको पता चल चुकी है। हमारा रिजल्ट जैसी सेकेंड राउंड में आएगा, राइट, वही प्रोसेस होगी जो फर्स्ट राउंड में हमने की है कि अभी हमारा फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आया, अब हमें उस पर एक्शन लेना है, जाके रिपोर्ट सपोर्ट करना है। अगर हम रिपोर्ट मतलब राइट उस कॉलेजेस में जाके एडमिशन लेना है, वो राउंड में होगा। और सेकेंड राउंड के बाद यहां पर देखने को आ रहा है इंटरनल ब्रांच चेंज, मतलब अगर आपने फर्स्ट राउंड या अपग्रेड में या सेकेंड राउंड में, इन तीनों में भी कहीं भी मतलब किसी पर भी आपने कोई भी कॉलेजेस लिया है, राइट, मैंने डीएवी भी ले लिया, मुझे ईटी मिला था, तो आपके पास एक और मौका होगा कि उसकी इंटरनल ब्रांच चेंज करने का। और इसके बाद क्या सेकेंड राउंड के बाद आपको कोई मौका नहीं मिलेगा?
किसी कॉलेज में एडमिशन लेने का। देखो मिलेगा, मेक श्योर, लेकिन सेकेंड राउंड से अच्छा मौका नहीं मिलेगा, राइट। सो यहां पर सीएलसी भी होती है, कॉलेज लेवल काउंसलिंग, और कॉलेज लेवल काउंसलिंग में अगर आपके पास कोटा नहीं हो तो बहुत मुश्किल होता है, अगर आप जनरल हो तो बहुत मुश्किल होता है। हाँ, अगर आप फीमेल हो और ओबीसी कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस तो चल जाता है। अगर आपके पास सैनिक है, फ्रीडम फाइटर है या एससी एसटी वालों को बहुत अच्छा मौका मिलता है सीएलसी में, राइट। सो ये आपको सारे पैरामीटर समझने होंगे, सारी चीजें समझनी होगी। और आप घर बैठे ही अगर समझना चाहते हो कि नहीं मुझे घर बैठे क्या कोई कॉलेजेस मिलेगा, पता कर लूं मैं सेकेंड राउंड में, तो देखो वो भी बड़ा इजी है। studentkhabri.com यहां पर मैंने बना के रखा था आप लोगों के लिए, वही चीज आपको करना है सेकेंड राउंड में जाने से पहले। studentkhabri.com यहां पर जाना है, चॉइस फिलिंग टूल में आप mp dte का देखना चाहते हैं, mp dte का देख लीजिए। यहां पर आपको क्या करना है कि सेकेंड राउंड में मुझे क्या मिल रहा है, सेकेंड राउंड में मुझे क्या मिल रहा है। मान लीजिए मैंने 80,000 रैंक डाली और यहां पर डाल दिया सेकेंड राउंड। अब सेकेंड राउंड में देख सकता हूं कि भाई मैं चॉइस फिलिंग करके जो भी मैं भरना चाहता हूं, जो मेरे दिमाग में चल रही है, जो मैंने लिस्ट बनाई है, वो मैं यहां पर भर के देख सकता हूं। अगर यहां पर वो कॉलेजेस मुझे मिल रहा है और नहीं चाहिए तो मैं हटा भी सकता हूं। कॉलेज मिल रहा है लेकिन उससे ऊपर मुझे बेटर चाहिए तो मैं डाल भी सकता हूं, ऐड भी कर सकता हूं। एक तरह से पूरा एनालिसिस ये करके बता देगा। रेड वो जो नहीं मिल रहा है, ग्रीन मतलब आपको 13वें नंबर का कॉलेज मिल रहा है। कौन से 13वें नंबर का, जो आपने चॉइस फिलिंग की है। सो आप घर बैठे ही सेकेंड राउंड का रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग कर सकते हैं और ये टूल आपकी मदद करेगा। रजिस्ट्रेशन तो आपने कर ही दिया, चॉइस फिलिंग कर करके देख लो लॉक करने से पहले, और एक सही और प्रॉपर मैनर में चॉइस फिलिंग कर दो। नहीं समझ में आ रहा क्या करना है, ये कॉलेज मुझे पर्टिकुलर मिल सकता है नहीं मिल सकता है, या आप चाहते हो कि मैं ही आपकी चॉइस फिलिंग करूं, जैसे कई बच्चों की अभी की भी है, राइट। और मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि राइट 1,90,000 तक की रैंक में उनको वो ब्रांचेस मिली है जो उन्होंने एक्सपेक्ट नहीं की थी, क्योंकि उन्होंने मेरी बात मानी। आपको भी अगर इसी तरह का है तो जाओ, मैंने नंबर दे दिया, व्हाट्सएप कर सकते हो 9115000222। Thank you very much, thanks a lot.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.